So hello friends, अगर आपका बजट है eight lakh rupees on road, अगर आप चाहते हैं कि आपके पास एक बेहतरीन कार हो जो आपको एट लाख के बजट में मिल जाए, तो आज हम बात करेंगे top five cars under eight lakh जो आपको इस बजट में मिल जाएंगी और काफ़ी अच्छी रहेंगी, काफ़ी किफ़ायती रहेंगी, जो आपकी जेब पे ज़्यादा भारी भी नहीं पड़ेंगी, मेंटेनेंस भी जिनका काफ़ी अच्छा होगा, कम होगा और इनका आपको माइलेज भी काफ़ी अच्छा मिल जाएगा काफ़ी लोएस्ट प्राइस पे। तो बात करते हैं नंबर फाइव में आने वाली कार के बारे में जो कि है टाटा की टियागो। टाटा की Tiago one of the best car है जो इंडिया में खूब बिकती है, क्योंकि इसका जो प्राइस रेंज है उसमें ये काफ़ी अच्छी मिल जाती है, काफ़ी अच्छी सेफ्टी के साथ मिल जाती है। इसमें आपको जो सी एन जी का भी ऑप्शन रहता है, इसमें आपको सी एन जी की सुविधा भी रहती है। इसका आपको सी एन जी वाला variant seven point two five lakh rupees में मिल जाता है। अगर बात करें इसका आठ लाख में आने वाला वेरिएंट के बारे में तो वो है X Z A M T variant, जो आपको काफ़ी किफ़ायती रहेगा। इसमें आपको काफ़ी अच्छा इंजन मिल जाता है वन पॉइंट टू लीटर का। इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो ये आपको double one nine nine C C का इंजन मिल जाता है जो आपको eighty four point eight two B H P की पावर देता है with one hundred and thirty newton metre का टॉर्क। इसमें आपको माइलेज भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है twenty four K M P L का, और इसमें आपको सेवन इंच का काफ़ी अच्छा इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, स्पीकर मिल जाते हैं और सारे फीचर्स मिल जाते हैं। क्योंकि इस वेरिएंट के बाद सीधा टॉप मॉडल आता है तो इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स ऑलरेडी मिल ही जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास एक सेफ कार हो, काफ़ी अच्छी किफ़ायती कार हो, इसमें आपको फाइव सीटिंग की कैपेसिटी मिल जाए, तो आप जा सकते हैं टाटा टियागो के साथ। अब बात करते हैं नंबर फोर में आने वाली गाड़ी के बारे में जो कि है हुंडई की ग्रैंड आई टेन नियोस। इसका आपको स्पोर्ट्स वेरिएंट मिल जाएगा जो आपको eight point twenty lakh rupees में पड़ेगा। इसमें काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको मिल जाते हैं, काफ़ी अच्छे लुक के साथ। इसका जो आप लुक देख ही सकते हैं कितना अच्छा है। इसका आपको इंजन भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है, वन पॉइंट टू लीटर का पेट्रोल इंजन। अब बात करें इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में तो इसमें आपको one thousand one hundred and ninety seven C C का इंजन मिल जाता है, पेट्रोल इंजन, जो आपको eighty one point eighty six B H P की पावर देता है with one hundred thirteen point eight newton metre का टॉर्क। इसमें आपको फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है जो कि आपको काफी अच्छी पावर देगा। अब इसके माइलेज की बात करें तो इसमें आपको twenty point seven K M P L की माइलेज मिल जाती है। इसमें आपको फीचर्स भी काफी अच्छे मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको सारी कनेक्टिविटी मिलेगी। इसमें आपको आठ इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा विथ फोर स्पीकर और काफी सारे फीचर्स में आपको मिल जाते हैं। अब बात करते हैं हमारे नंबर थ्री में आने वाली कार के बारे में जो कि है निसान की मैग्नेट। निसान की Magnite one of the best option है क्योंकि इसमें आपको सेफ्टी भी काफी अच्छी मिलती है टाटा की टियागो की तरह। इसमें आपको फोर स्टार की सेफ्टी भी मिल जाती है। ये एक सब कॉम्पैक्ट एस यू वी है, इसमें आपको स्पेस भी काफी अच्छी मिल जाएगी। अब बात करें इसमें आठ लाख में आने वाले वेरिएंट के बारे में तो इसमें आपको X V executive petrol variant आपको आठ लाख में मिल जाएगा, आठ लाख बीस हजार में मिल जाएगा, जिसमें आपको काफी अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं, काफी अच्छी फीचर लोडेड रहेगी। इसमें आपको ट्रिपल नाइन सी सी का इंजन मिल जाता है वन पॉइंट जीरो लीटर का। इसमें आपको इकहत्तर बी एच पी की पावर मिलती है विद छियानवे एन एम का टॉर्क। इसमें आपको टच स्क्रीन तो नहीं मिलता है पर इसमें आपको रेडियो मिल जाएगा जो कि आपको ब्लूटूथ के साथ कनेक्टिविटी रहेगा। इसमें आप ऑक्स भी कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें आपको अठारह टू उन्नीस के एम पी एल की माइलेज मिल जाएगी। इसमें आपको टच स्क्रीन तो नहीं मिलता है, पर इसमें काफी बेसिक फीचर्स मिल जाएंगे। अगर आप अपनी फैमिली के लिए चाहते हैं एक अच्छी कार जो कि दिखने में भी काफी बड़ी हो, जिसमें स्पेस भी काफी अच्छी हो, जो कि सेफ भी हो, इसमें आपको बेसिक फीचर्स मिल जाए तो आप जा सकते हैं निसान मैग्नाइट की तरफ। इसमें आपको जो लुक भी काफी अच्छा मिल जाएगा, इसका रोड प्रेजेंस भी काफी अच्छा है, यानी कि रोड में से लोग काफी देखते हैं तो पसंद करते हैं, तो आप जा सकते हैं निसान मैग्नाइट की तरफ भी। अब बात करते हैं नंबर टू में आने वाली कार के बारे में, जो कि है हम सबकी फेवरेट रेनॉल्ट की ट्राइबर। रेनॉल्ट की ट्राइबर काफी अच्छी गाड़ी है इस बजट में, क्योंकि ये सेवन सीटर के साथ आ जाती है। अगर आप चाहते हैं आपकी फैमिली बड़ी है और आपको सेवन सीटिंग की कैपेसिटी मिल जाए एक अच्छी सी दिखने वाली कार के अंदर, तो आप जा सकते हैं रेनॉल्ट की ट्राइबर की तरफ। इसमें आपको सेवन सीटिंग की कैपेसिटी मिल जाती है। इसमें आपको जो वेरिएंट मिलेगा आठ लाख में, इसमें आपको R X I petrol version मिलेगा आपको इसमें eight point eleven lakh rupees में। ये एक एम पी वी गाड़ी है, यानी कि इसमें आप सेवन सीटिंग की कैपेसिटी के साथ कहीं भी जा सकते हैं। कभी बात करें इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में, तो इसमें आपको ट्रिपल नाइन सी सी का इंजन मिलता है मैग्नाइट की तरह, जो आपको seventy six B H P की पावर देगा विद नाइन्टी सिक्स एन एम का टॉर्क। इसमें आपको माइलेज भी काफी अच्छा मिल जाएगा ट्वेंटी के एम पी एल का। इसमें आपको अगर बात करें बेसिक फीचर्स के बारे में, तो आपको इसमें सारे मिल जाते हैं। इसमें आपको आठ इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है विद फोर स्पीकर्स। इसमें आपको आगे और रियर साइड में दोनों में दो दो स्पीकर मिल जाते हैं, यानी कि चार। इसी के साथ अगर आप चाहते हैं फाइव सीटिंग की कैपेसिटी वाली कोई कार हो, तो आप जा सकते हैं रेनॉल्ट की काइगर की तरफ भी। काइगर भी निसान मैग्नाइट की तरह ही कार है, जो कि सेम प्लेटफॉर्म में बनी है, पर उनका एक्सटीरियर थोड़ा डिफरेंट है। अगर आप चाहते हैं फाइव सीटिंग के साथ वाली एक अच्छी कार हो, तो आप रेनॉल्ट की काइगर को भी कंसिडर कर सकते हैं। वो भी ट्राइबर की तरह काफी अच्छी है, बस ट्राइबर जो है सेवन सीटिंग के साथ आती है और काइगर है जो आपको फाइव सीटिंग की कैपेसिटी के साथ मिलती है। अब बात करते हैं नंबर वन में आने वाली कार के बारे में, जो कि most value for money car है और इंडिया की सबसे सेफ कार, जिसे फाइव स्टार की सेफ्टी रेटिंग मिली है। जी हाँ, टाटा पंच। टाटा पंच भी one of the best option है अगर आप चाहते हैं आठ लाख के अंदर में कोई कार। इसका आपको एडवेंचर रिदम वेरिएंट मिल जाएगा आठ लाख में, जिसमें काफी अच्छे फीचर्स भी मिल जाते हैं। इसमें आपको सेफ्टी भी काफी अच्छी मिलती है। अगर आप अपनी फैमिली के लिए एक सेफेस्ट कार चाहते हैं तो जा सकते हैं टाटा पंच की तरफ भी। इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो इसमें आपको इसमें आपको one thousand one hundred and ninety nine C C का इंजन मिल जाता है, जो कि पेट्रोल के साथ आएगा। इसमें आपको eighty four point four eight B H P की पावर मिलती है with one hundred and thirteen newton metre का टॉर्क। इसमें आपको eighteen point nine seven K M P L की काफी अच्छी माइलेज मिल जाती है। इसमें अगर बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो इसमें आपको सेवन इंचेस का टच स्क्रीन मिल जाता है। इसी के साथ आपको फोर स्पीकर मिल जाते हैं। सारे बेसिक फीचर्स इसमें आपको मिल जाएंगे। अगर आप चाहते हैं आपकी फैमिली के लिए एक अच्छी सी कार जो दिखने में भी काफी अच्छी हो, इस कार को अगर आप आगे से देखेंगे तो इसे थोड़ा सा हैरियर की तरह लुक दिया गया है, तो ये कार आपको काफी पसंद आएगी। तो ये था फ्रेंड्स हमारा video top five cars under eight lakh rupees. आपको कौन सी कार सबसे ज्यादा पसंद आई हमें कमेंट में जरूर बताएं। कौन सी कार को आप कंसीडर करना चाहते हैं ये भी हमें कमेंट में जरूर बताएं। I hope आपका वीडियो पसंद आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।